Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आपके एसएसटी एजुकेटर। आज के सेशन में Incredible India के सीरीज में आप सभी के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण और रोचक जानकारी, जो कि है जंतर मंतर के बारे में। तो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध है, आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ, और जानते हैं हम जंतर मंतर के बारे में। आखिर ये जंतर मंतर क्या है? तो जंतर मंतर भारत में स्थित एक ऐतिहासिक खगोलीय वेधशाला है। जी हाँ, जैसे कि नाम से ही आपको दिख रहा होगा जंतर मंतर, कुछ मतलब कि मंत्रों से संबंधित कोई बात होगी, ठीक है, जादू टोने से संबंधित कोई बात होगी, ऐसा लग रहा है देखने में। तो जी हाँ, ये एक खगोलीय वेधशाला है। अब इसके कुछ <coughs> पॉइंट्स को देख लेते हैं। पहली बात यह है कि आखिर ये है कहाँ कहाँ स्थित। तो नई दिल्ली और जयपुर में प्रमुख रूप से ये स्थित है। इसका निर्माण किसने करवाया? इसका निर्माण महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा 18वीं सदी में कराया गया था। इसके उद्देश्य की चर्चा करें तो खगोलीय गणना और समय मापन के लिए ये जो बनाया गया है जंतर मंतर। संरचना की बात करें तो यहाँ पर विभिन्न ज्यामितीय उपकरण जैसे कि सम्राट यंत्र, जयप्रकाश यंत्र, राम यंत्र आदि उपलब्ध हैं। ऑलराइट, अब खासियत की बात करें कि इसकी खासियत क्या है, तो इन यंत्रों की मदद से सूर्य की स्थिति, ग्रहण और अन्य खगोलीय घटनाओं का सटीक अनुमान लगाया जा सकता है। अपन सुनते हैं ना कि भाई अब चंद्र ग्रहण लगने वाला है, अब सूर्य ग्रहण लगने वाला है, कैसे पता होता है? इन्हीं के द्वारा हमें पता होता है। इसका महत्व है भारतीय खगोल विज्ञान और वास्तुकला का ये उत्कृष्ट उदाहरण है। यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में शामिल है। जी हाँ, यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में इसको शामिल किया गया है। जयपुर के जंतर मंतर को 2010 में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया। पर्यटन की बात करें तो दोनों स्थलों पर प्रतिवर्ष लाखों पर्यटक घूमने के लिए आते हैं।
और इसी के साथ जंतर मंतर की जानकारी यहीं पर कंप्लीट होती है। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि दिल्ली और जयपुर के अलावा और जंतर मंतर कहां-कहां स्थित हैं। ऑलराइट, चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही अगली नई जानकारी के साथ। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains India का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स, फ्री नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.